केवल पाँच दिनों में दो से तीन किलो तक आपका वज़न कम होगा। लटकता हुआ पेट दोबारा अंदर चले जाएगा और आप अपने सभी पसंद के कपड़ों को दोबारा पहन सकते हैं। वज़न को कम करने के लिए हम क्या क्या नहीं करते हैं? डाइटिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन क्या आप ये जानते हैं, अगर आप वज़न को सच में कम करना चाहते हैं तो आपको केवल एक बात को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि आपका पेट साफ़ रहना चाहिए। अगर आपको कब्ज की तकलीफ़ रहेगी, कॉन्स्टिपेशन रहेगा, पेट साफ़ नहीं होगा, तो आप कुछ भी कर लें, फिर आपका वज़न कम नहीं हो सकता। तो वज़न को कम करने के लिए पेट का साफ़ होना बहुत ज़रूरी होता है और पेट को साफ़ रखने के लिए हमें डॉक्टर्स भी यही सलाह देते हैं कि अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर युक्त चीज़ों को इंक्लूड करें। फाइबर वाला खाना खाने से, फाइबर वाली डाइट लेने से हमारे शरीर में किसी भी तरीके के टॉक्सिन्स नहीं रहते हैं और हमारा पेट रोज़ाना साफ़ भी होता है। तो आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं जो हम सभी के घर में होती है। मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है आज अजवाइन का। अजवाइन में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और ये हमारे पेट को साफ़ रखने के लिए सबसे बेस्ट होती है। पेट से जुड़ी हुई सभी समस्याओं को दूर करने के लिए, जैसे कि पेट में मरोड़ उठना, पेट में दर्द होना, एसिडिटी की परेशानी होना, ब्लॉटिंग की समस्या होना, इन सभी परेशानियों को दूर करने के लिए अजवाइन सबसे बेस्ट है। तो मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है आज अजवाइन के दानों का और इस अजवाइन को मैंने गर्म तवे पे अच्छी तरीके से भून कर तैयार करके रख लिया है। ये भुनी हुई अजवाइन के दाने हैं जिसका हमें यूज़ करना है। कच्ची अजवाइन का यूज़ मत करिएगा, भुनी हुई अजवाइन का यूज़ करें। भुनने के बाद अजवाइन के जो पोषक तत्व होते हैं ना, वो और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आज हम अजवाइन की मदद से एक ऐसी चाय घर पर बनाना सीखेंगे, अजवाइन की चाय, जिससे हमारा वज़न बड़ी तेज़ी से कम होगा। और इस रेमेडी को बनाना बहुत ही आसान है। तो इस वेट लॉस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन और इसमें मैंने डाला है करीब एक गिलास पानी। पानी को हमें हल्का सा गुनगुना करना है, फिर गुनगुने पानी में हम यहाँ पर डालने वाले हैं अपनी अजवाइन को। लगभग एक बड़ी चम्मच भरकर मैंने इसमें अजवाइन डाली है और अजवाइन को डालने के बाद हमें गर्म पानी में इसे बॉईल करना है। लगभग तीन से चार, तीन से चार उबाल लेने हैं हमें इसमें और करीबन दस से बारह मिनट के लिए हमें इसे उबालना है। अजवाइन को धीमी आँच में उबालें ताकि इसके जितने भी पोषक तत्व हैं वो बिल्कुल खराब ना हो। धीमी आँच पर उबालने से जो न्यूट्रिएंट्स रहते हैं वो डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं और हमें यही तो चाहिए कि इस गर्म पानी में अजवाइन के सारे पोषक तत्व एब्जॉर्ब हो जाए, सारा अर्क इस पानी में उतर जाए। तो अभी हम इस अजवाइन वाली चाय को उबलने रख रहे हैं, तब तक हम बात करते हैं चाय में मिठास देने के लिए। अजवाइन के टेस्ट की बात करें तो ये टेस्ट में थोड़ी सी तीखी तीखी सी मीठी मीठी सी होती है और हम इसे चबा चबा कर नहीं खा सकते। तो इसकी, इसके तीखेपन को थोड़ा सा कम करने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं शहद का। शहद किसको पसंद नहीं होता, मीठी चीज़ें हम सभी को पसंद होती है, लेकिन इस चाय में मिठास देने के लिए शक्कर का प्रयोग बिल्कुल मत करिएगा। आप भी शहद का इस्तेमाल करिए।
मैं हमेशा अपने चैनल पर बताती हूँ कि कभी भी हमें शक्कर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप शक्कर की जगह या तो गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस तरह शहद का यूज़ कर सकते हैं। कोई भी ऑर्गेनिक हनी को ले लीजिए और इसका आपको यूज़ करना है। और जब हम इस हनी को अजवाइन की चाय में डालेंगे ना तो इसमें मिठास बहुत अच्छी आएगी और जो शहद का जो टेस्ट होता है वो हर किसी को पसंद होता है। तो चलिए देखते हैं कि हमारी अजवाइन वाली चाय कितनी बनी। ये देखिए, अब हमारी चाय में काफ़ी अच्छे से उबाल आना शुरू हो चुका है। लगभग इसमें 10 मिनट हो चुके हैं बॉईल होते हुए। मैं इसे एक दो मिनट के लिए और उबालूँगी। मैं धीमी आंच पर कर रही हूँ और बीच बीच में मैं गैस को बंद भी कर रही हूँ इंडक्शन को, ताकि ये गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए सिमर हो सके। हमें यही चाहिए कि गर्म पानी में इसके सारे न्यूट्रिएंट्स उतर जाएँ, सारे पोषक तत्व अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो जाएँ। और ये हमारी गरम गरम अजवाइन की चाय बनकर तैयार हो गई है। आपको इस अजवाइन की चाय को रोज सुबह उठकर खाली पेट पीना है। केवल पाँच दिन में आप अपने शरीर में बदलाव होते हुए देखेंगे। पहले दिन से ही आप सबसे पहले तो फील करेंगे कि आपके कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम दूर हो गई और जिन लोगों को चेहरे पर पिंपल्स एक्ने होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं, क्योंकि पिंपल्स एक्ने होने के कारण यही रहता है कि हमारा पेट ढंग से साफ नहीं रहता है। और पेट से जुड़ी हुई सभी समस्याओं को दूर करने के लिए, पेट में दर्द हो रहा है उसे दूर करने के लिए, या फिर पेट में जलन हो रही है या फिर एसिडिटी की प्रॉब्लम हो रही है तो भी आप अजवाइन की चाय का इस्तेमाल करें। तो अब मैंने अजवाइन की चाय को उस तरीके से निकाल लिया है, छान लिया है, ये बनकर तैयार है। और अब इस गरम गरम अजवाइन की चाय में मैं एक चम्मच भरकर शहद डालने वाली हूँ। शहद को डालने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स करिए, थोड़ा सा फेंटिए अच्छे से और उसके बाद इसे हल्का सा गुनगुना पिए। गरम गरम इस चाय को पियेंगे ना तो आपको इसके फायदे थोड़े ज्यादा मिलेंगे। ठंडा करके पियेंगे तो ऐसे कोई बेनिफिट ज्यादा नहीं मिलेंगे। गर्म करने से क्या होगा, ये डायरेक्टली हमारे टारगेटेड फैट एरिया पर जाकर काम करना शुरू कर देगी। जहां पर भी आपके बॉडी में एक्स्ट्रा फैट डिपॉजिट है, जैसे पेट के पास या फिर थाई एरिया के पास या फिर हिप के पास ज्यादा फैट है, तो ये फैट को बर्न करने के लिए सबसे बेस्ट रेमेडी आज मैंने आपको बताई है। तो आप लोग भी इस गरम गरम अजवाइन की चाय से अपने दिन की शुरुआत करें एंड then comment करके बताएं कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी। अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर।